Hey guys, welcome to my channel ABROCKZZ team. यहाँ पर मैच हो रहा है टी I ji versus Monterrey के बीच। दोनों बहुत टक्कर की टीम है आपस में, मतलब किसी सिंगल साइड को फेवर मत करना। यहाँ पर सुबह साढ़े सात बजे मैच। तो बात करें, मेरा TELEGRAM CHANNEL लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में, जाओ फटाफट नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पर करो क्लिक एंड ज्वाइन हो जाओ। और गाइस, हम इस वीडियो के अंदर किसी भी तरह की चीज़ को प्रोत्साहित नहीं कर रहे, वीडियो बहुत ही ज़्यादा सेफ और नॉलेजेबल है। सो बढ़ते हैं आगे। बात करें अगर हम इस मैच की, टी I ji and Monterrey का जो मैच होगा इसके अंदर मैं आपको बता दूं, पहले तो इस मैच के अंदर आपको बहुत समझ देख के टीम बनानी होगी। मैं ये नहीं कह रहा समझ देख के तो हर मैच में बनाते हैं, इस मैच में क्योंकि डबल साइड है, कोई आप बहुत लोगों की अगर वीडियो देखोगे इंक्लूडेड मेरी भी, कोई आपको कहेगा मोंटेरी को फेवर करो, कोई कहेगा टी I जी को करो, कोई मेरी तरह कहेगा दोनों साइड फेवर रखो। तो वो आपने देखना है कि आपने किसकी माननी है, ठीक है। जहाँ पे आपको फीलिंग्स आ रही हो ना कि हाँ भाई ये ये चीज़ हो सकती है, वो करो। मैं ये नहीं कह रहा कि मेरी टीम से जाओ, ये पाड़ देंगे, ये कर देंगे, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। स्ट्राइकिंग से अगर बात करें, देखिए फुल एनालाइसिस एनालाइसमेंट के बाद मैंने डिसीजन किया कि एक गिगनेक ये तो कंफर्म रहेगा ही रहेगा। गिगनेक के बाद जो मेरा सेकेंडरी टीम का जो मेरा स्ट्राइकर होगा, जो मदद करेगा इनकी आपस में खेलने में, वो है एल्क्विनेंस, क्योंकि एल्क्विनेंस की बहुत हेल्प रहती है गिगनेक को। आज अगर गिगनेक मान लो अगर सीज़न में आठ गोल करता है तो उसमें से कम से कम छः असिस्ट इस अकेले बंदे की होती हैं इसके इसके मतलब इसके लिए मतलब इसके गोल्स के लिए। तो मेरे को क्विनेंस और एक गिगनेक बहुत बड़ी जोड़ी लगती है यहाँ पर खेलते हुए। और अपोजिशन टीम की बात करें, उनकी जोड़ी ये है कि आरफ्यून्स मोरी को अगर आप लेते हो तो आपका छूट जाएगा एल्क्विनेंस, जो कि मैं आपको बिल्कुल राय नहीं दूंगा। मैं कहूँगा बैटरीम के साथ चुपचाप चले जाओ, जितना सोचोगे उतना परेशान रहोगे। कई बार ज़्यादा सोचने के चक्कर में हार हो जाती है, मैं आपको क्लियर बता रहा हूँ। कई बार अगर आपको पता है कि हाँ भाई ये रिस्क है और बहुत तगड़ा रिस्क है, रिस्क लेते ही अगर हार सकते हो तो वो रिस्क मत लो। अब आपको पता है कि मैं क्विनेंस को छोड़ते ही अगर मैं आरफ्यून्स मोरी को लेती लेता हूँ तो अगर उस बीच के अंदर वो गोल नहीं कर पाता और वो अगर असिस्ट भी कर देता तो आपकी हार हो जाएगी, गलती मत करना। बात करें भाई मिडफील्डिंग की, मैक्सोमिलियानो मेजा मैक्सिमिलियानो मेजा अभी तक चल रहा है, पिछले मैच में भी शायद वाइस कप्तान था, कैप्टन नहीं रखा था, वाइस कैप्टन रखा था। गौरीरन को लेना है, गौरीरन के बाद पिजारो को मत लेना, पिछले मैच में ही बोला था जितनी मर्जी सिलेक्शन हो, ये सिर्फ दिखावा है, क्योंकि अगर यही बंदा डिफेंडिंग करेगा तो मैं हंड्रेड परसेंट इसको लूँगा, और अगर ये बंदा मिडफील्डिंग करेगा तो मैं इसको नहीं लूँगा, ये मैंने आपको पहले ही बता दिया था, क्योंकि क्लीन शीट का लालच है हर बंदे में, मेरे में भी है। इसलिए इसकी जगह तो मैं कहूँगा अगर वाइगॉन मिल जाए ना, इसको ही ले लो भाई, अगर ये आपको खेलता दिख जाए। बट मैं आपको बता दूँ ये सब्स्टिट्यूट थोड़ा जल्दी हो रहा है, और एस कोर्डोवा को अगर मैं बात करूँ एस कोर्डोवा की, उसको भी एज अ सब्स्टिट्यूशन बुलाया जा रहा है, तो मतलब कोई ढंग का प्लेयर है ही नहीं इनकी टीम में। क्या बोलूँ मैं आपको, क्या मैं उल्टी सीधी राय देना नहीं चाहता। पिजारो को लोगे तब पछताओगे, विगोन सब्स्टिट्यूशन प्रॉब्लम और एस कोर्डोवा वो फॉर्म में नहीं है। सो मैं कहूँगा ऑपोजिशन टीम की अगर बात करें तो उनका एक प्लेयर है रोमो, इसको तो कन्फर्म लो, कन्फर्म, इसको इसके बारे में सोचना नहीं, ठीक है। और अगर एस कैनल्स खेले तो ले सकते हो, बट अभी उसका क्या डेब्यूटेंट डेब्यू मैच हमेशा सब्स्टिट्यूशन खिलाया जाता है, पिछले मैच में तो फ्लॉप था, आज पता चलेगा। डिफेंडिंग की बात करें, यहाँ पर मैं देखिए सबसे पहले लूँगा एक्यूनो को कन्फर्म।
एक्यूनो के बाद हमारा अगला प्लेयर है मेदीना, ठीक है। एस मेदीना के बाद हेक्टर मोरेनो, हेक्टर मोरेनो के बाद और हेक्टर मोरेनो के बाद जो आपका नेक्स्ट प्लेयर होगा गाइज वो नीचे से आप कोई भी चौथा डिफेंडर उठा सकते हो अगर कोई खेले, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि मैं गैलेडो के अलावा कोई और लूँगा, क्योंकि मेरा कंफर्म प्लेयर हर बार का यही रहता है। और आगे से अगर मैं बात करूँ गोल कीपिंग की, यहाँ पे भी मैं एन गुजमैन के साथ जाऊँगा, क्योंकि जिस टीम को मैं फेवर करता हूँ उसका गोल कीपर नहीं लेता। तो मैंने मोंटेरी को थोड़ा ज़्यादा फेवर किया है, क्योंकि मैं आपको बोलूँ मोंटेरी की डिफेंडिंग अच्छी है। आज मैंने भले मेरा कप्तान गिगनेक हो, भले मेरा वाइस कप्तान एल क्विनन्स हो, लेकिन मैं ऑपोजिशन टीम के फिर भी रखूँगा। तो गाइज़ ये है मेरी टीम। कई लोगों को लग रहा होगा उल्टी बनाई है, लेकिन ना गाइज़ मेरा आज डिफेंडिंग ऑप्शन मेरा था, मैंने तभी आपको बोला था डबल साइड मत जाना। भले मैंने मोंटेरी को ज़्यादा प्लेयर लिए हैं, लेकिन अंदर से मेरा टी I जी के साथ भी दिल है, तो इसलिए ये मत समझो कि मैंने गिगनेक को कप्तान रख दिया तो टीम उल्टी हो गई, ऐसा कुछ नहीं है। आपको आप समझ सकते हो यार मेरे साथ क्या दिक्कत हुई। आपको पता है कि डिफेंडिंग मुझे नहीं पसंद, टी I जी की हमेशा डिफेंडिंग के कारण ही ये लोग हार जाते हैं, क्योंकि इनके ढंग के डिफेंडर नहीं है। मैं नहीं चाहता कि मैं आपको इस मैच में सिर्फ एक डिफेंडिंग के लालच के पीछे हरवा दूँ, तो आप मेरी बात समझ गए होंगे, ठीक है। तो ये मेरी टीम है, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, बाय।